बिना अंडा, बिना बेक, झटपट से बनाइए ये टेस्टी सा सुपर टेस्टी चॉकलेटी cake. बाहर से ना ही कोई क्रीम लाना और ना ही cake का कोई सामान लाना। सिर्फ एक कप सूजी से बनेगा ये बहुत ही टेस्टी cake और बहुत ही आसान तरीके से। खाकर कोई नहीं बता पाएगा कि आपने ये घर पर बनाएगा, यही बोलेगा कि कौन सी bakery से लेकर आए हो इतना tasty cake. Hello friends, welcome back to my YouTube channel Kushagra mom's world. तो आज है मेरे बेटे का बर्थडे, तो मैंने उसके लिए घर पर ही चॉकलेटी cake बनाया है, बहुत ही टेस्टी झटपट से। इतना आसान कि इसको तो बच्चे भी बना ले। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए वीडियो को करते हैं शुरू। वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह ही एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है तो प्लीज लाइक, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर, और अब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाया करे, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर एक कटोरी मैंने सूजी ले ली है। सूजी मोटी हो या बारीक कोई भी चलेगी, क्योंकि इनको हमने पीसना ही है। और जिस कटोरी से मैंने सूजी डाली है उसी कटोरी से आधा कटोरी डाल दी है चीनी। तो बस इसको पीस लेंगे, एक फाइन सा पाउडर बना लेंगे। तो यहाँ पर चीनी और सूजी को मैंने पीस लिया है, एक फाइन सा पाउडर बना लिया है और एक बाउल लिया है मैंने, इसमें इसको ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। ये cake बहुत ही टेस्टी बना था, ना ही मैंने इसमें चॉकलेट डाली थी। आपके पास चॉकलेट हो तो चॉकलेट पाउडर भी डाल सकते हो। मैंने यहाँ पर डाला था कोको पाउडर। यहाँ पर कोको पाउडर है मेरे पास, इसकी मैंने दो चम्मच, जिसे हम खाना खाते हैं ना, वो वाली दो चम्मच भर के यहाँ पर डाल ली थी। ये देखिए, ये है कोको पाउडर। तो इसको इस तरीके से यहाँ पर मिला लेंगे। आप छन्नी में भी छान सकते हो, जो थोड़ी छोटी छोटी डलियाँ बन जाती हैं उनको हम स्पून की हेल्प से तोड़ लेंगे। और ये देखिए, एक कटोरी मैंने डाला है अभी दूध। जितना दूध लगेगा उसमें मैं डालती जाऊंगी और आपको दिखाती जाऊंगी। अभी मैंने एक कटोरी दूध डाला है और एक कटोरी का तिहाई हिस्सा यानी कि दो टेबल स्पून मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल को डाला है और इसको यहाँ पर मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। एक बार आप इस तरीके से बनाओगे ना, बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको सिखा रही हूँ। वीडियो को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना, तो आप मार्केट का लाना तो भूल ही जाओगे। तो ये देखिए, अच्छे से बस मैंने मिक्स कर लिया है इसको खूब अच्छे से, बहुत देर तक नहीं फेंटा है, बस मिक्स किया है खूब अच्छे से। और दो चम्मच यहाँ पर मैंने मिल्क पाउडर ऐड किया है, इससे और भी अच्छा टेस्ट आएगा। अब देखिए, मैंने इसमें थोड़ा सा दूध और ऐड किया है। दूध जो है रूम टेम्परेचर पर जो रखा रहता है वही लेना है हमें, फ्रिज का भी नहीं लेना है और गर्म भी नहीं लेना है। उबाल देकर जो हम किचन में रख देते हैं वही वाला दूध है जो ठंडा हो जाता है। तो बस जितना हमें ज़रूरत पड़ेगी मैं डालती जा रही हूँ, ऐसा नहीं है कि कम या ज़्यादा भी लग सकता है आपको।
तो इसको कर लेंगे अच्छे से मिक्स। इसकी कंसिस्टेंसी हमें घोल की ना ही ज़्यादा थिक करनी है और ना ही ज़्यादा थिन करनी है, ना ही ज़्यादा गाढ़ा और ना ही ज़्यादा पतला। तो बिल्कुल जैसा मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए ऐसी कंसिस्टेंसी हमें इसकी करनी है। इधर गैस का फ्लेम ऑन करके मैंने एक बड़ी सी कढ़ाई चढ़ा दी है, इसी में ही हम इसको बेक करेंगे। और ऊपर से मैंने एक स्टैंड यहाँ पर रख दिया और ढक्कन लगा दिया। तेज आंच कर दी, इसको पूरा तेज गर्म होने दूंगी, प्री हीट होने दूंगी इसको कढ़ाई को। ये है वाइट विनेगर जो हम चाउमीन में डालते हैं, उसका एक चम्मच मैं इसमें डाला है मैंने, और पाँच से छः बूंद वनीला एसेंस, इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है cake में, तो इसको हो तो ज़रूर डालें। तो इनको भी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास वाइट विनेगर ना हो तो आप ताज़ा दही, आधा कप ताज़ा दही भी इसमें डाल सकते हो, तब भी बिल्कुल परफेक्ट cake बनेगा। अब ये मैंने एक बाउल ले, ले लिया है, cake टिन है मेरे पास। अगर आपके पास cake टिन नहीं है तो आप कोई कटोरा ले लीजिए, कोई बाउल ऐसा ले लीजिए। उसको ग्रीस कर रही हूँ मैं यहाँ रिफाइंड ऑयल से, चारों तरफ अच्छे से लगा लूँगी। ऊपर से मैं इसमें ये बटर पेपर रख रही हूँ, जिससे ये जल्दी से डिमोल्ड हो जाए फिर। और अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप इसमें मैदा छिड़क लीजिए, उसको बुरक लीजिए अच्छे तरीके से चारों तरफ। मैंने कई बार मैदा से भी बनाया है। मैदा जब हम अच्छे से बुरक लेते हैं उसके बाद भी ये बहुत अच्छे तरीके से डिमोल्ड हो जाता है, बहुत अच्छे तरीके से निकल आता है। यहाँ पर मैंने एक चम्मच दूध डाला है और उसके ऊपर एक पैकेट इनो का डाला है। देखिए इनो डालने से बहुत ही लाइट वेट और फ्लफी हो जाएगा। इसको डालकर ज़्यादा नहीं फेंटना है, बस मिक्स करना है अच्छे से। तो थोड़ा सा चलाने के बाद मैं इसमें एक से दो तीन, दो से तीन बार मैंने इसको चलाया है इस तरीके से। देखिए अब मैं इसमें डाल रही हूँ वो आधा चम्मच खाने वाला सोडा और आधा चम्मच ही मैंने यहाँ पर ये बेकिंग पाउडर डाला है। तो बस फटाफट से हमारा ये cake का बैटर बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। मैंने इसको फेंट लिया है हल्का सा दो से तीन बार बस, बिल्कुल इससे ज़्यादा हमें इसको ना रखना नहीं है, बस अब फटाफट से इसका प्रोसीजर करना है। मिक्स कर लिया है देखिए दो से चार बार, और ये लिया है cake टिन में हम इसको डाल देंगे अच्छे से और टैप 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 कर देंगे अच्छे से, जिससे इसमें एयर बबल्स ना बने। तो ये देखिए मैंने डाल लिया है इसको cake टिन में। अब मैं इसको हाथों से हल्का हल्का सा टैप टैप करूँगी, थोड़ा सा हल्का हल्का सा पटकूंगी, जिससे इसमें बबल्स ना बने और ये अच्छे से फूले। बस अब गरम गरम कढ़ाई में हम इसको सावधानी से हाथ को बचाते हुए रख देंगे और ढक देंगे। अब आंच को बिल्कुल सिम कर देंगे, क्योंकि कढ़ाई बहुत तेज़ गर्म होनी चाहिए। और फिर आंच को बिल्कुल कम कर दीजिए और 30 से 35 मिनट के बाद इसको चेक करके देखते हैं। तो 30 टू 35 मिनट्स के बाद हम इसको चेक करके देखते हैं। इसमें 40 मिनट भी लग जाता है, पर मेरा 35 से 37 मिनट में ये हो चुका था, बिल्कुल फूल चुका था। ये देखिए मैं आपको थर्टी फाइव के बाद दिखा रही हूँ और फिर दो मिनट और मैंने इसी को बेक होने दिया। ढक्कन बिल्कुल नहीं खोलना है जब तक, तो चालीस मिनट भी इसमें लग जाते हैं और सैंतीस अड़तीस मिनट भी लग जाते हैं। तो सैंतीस अड़तीस मिनट मान लीजिए ये बिल्कुल फूल चुका है और बिल्कुल बनकर तैयार हो चुका है, देखने से पता चल रहा है। ये देखिए ढक्कन हटाकर मैं आपको चेक कर कर दिखाती हूँ। टूथपिक डालकर मैंने चेक किया है, एकदम क्लीन आई है। जब टूथपिक आपकी क्लीन आए या चाकू से भी आप चेक कर सकते हो तो बिल्कुल परफेक्ट ये बन चुका है। तो अब पूरी तरीके से ठंडा होने के बाद मैं चाकू की हेल्प से इसके एजी छुड़ा लूँगी। ये ऑलरेडी छूट चुके हैं, बस हल्का सा चाकू से अलग कर लिया है। और बस इस प्लेट में मैं इसको डिमोल्ड कर रही हूँ यहाँ पर। और ये देखिए बड़ी ही आसानी से ये डिमोल्ड हो चुका है, निकल चुका है, एकदम जालीदार बना है। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कितना प्यारा कलर आया है और किस तरीके से ये बहुत ही टेस्टी बना है। देखिए दब रहा है दबाने से। तो ये देखिए जालीदार cake बनकर बिल्कुल चॉकलेटी तैयार है। आप चाहो तो इसको ऐसे भी खा सकते हो, लेकिन मैं इसको डेकोरेट करूंगी। पहले मैंने सोचा कि चलिए हर्षी चॉकलेट से ही डेकोरेट कर देती हूँ, पर फिर बच्चे बोलने लगे कि नहीं मम्मी क्रीम बनाओ। तो क्रीम भी मैंने झटपट घर पर कैसे बनाई, चलिए सभी बना सकते हैं, बताती हूँ आपको। मैंने ली ताज़ी मलाई, दो दिन की फ्रिज में रखी थी, उसको थोड़ा सा फेंटा, चीनी डालकर पिसी हुई चीनी, और थोड़ा सा इसमें येलो food कलर मिलाया, कोई भी कलर आप मिला लीजिए। और इस तरीके से आप दूध की थैली में भरकर भी कर सकते हो, पर मेरे पास ये कोन थी तो मैंने इसमें भरकर और इस तरीके से कोई भी डिजाइन आप दे सकते हो। अब बाजार से ना ही क्रीम लाने की जरूरत है और ना ही cake, फटाफट से घर पर बनाइए टेस्टी सा cake, वो भी घर के ही सामान से। तो फ्रेंड्स बाजार से ना ही क्रीम लाना और ना ही cake का कोई सामान लाना, झटपट से घर में रखे सामान से टेस्टी सा चॉकलेटी cake बनाना। और ये लगा दिया जी मैंने इस पर हैप्पी बर्थडे, जो देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा था और खाने में बहुत ही टेस्टी था ये cake. तो अगर आपको मेरा ये cake बनाने का तरीका अच्छा लगा हो, आसान लगा हो, तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ घंटी का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाया करे, वो भी एकदम फ्री में। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और recipe के साथ। तब तक के लिए till then take care, bye, thanks for watching, enjoy.